इसके उल्टा होगा market pull back. Market pull back क्या होगा? जब बाजार गिरा है, जिस स्पीड से बाजार गिरा है तो वहां से बाजार एक पुल बैक ले लेती है, ये मार्केट पुल बैक है। और ये बहुत शार्प राइज होता है, 90 डिग्री 80 डिग्री, ये मेरी समझ है, इसे मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूं, कोई डिग्री हमें नापनी नहीं है, बट समझ लीजिए कि जैसे बाजार गिरा था, जैसे गिरा था वैसे ही बाजार एक वी शेप में रिकवरी दे रहा था, तो उसको हम मार्केट का पुल बैक भी कहते हैं हम लोग। अब समझते हैं मार्केट पुल बैक कहां से लेती है, मार्केट के सपोर्ट क्या होते हैं। बेसिकली जब एक स्टॉक गिर रहा होता है, गिर के जब वो बाउंस करता है, जिस लेवल से वो बाउंस करता है उसको हम मार्केट का सपोर्ट कहते हैं। और इसके अगेंस्ट मार्केट जहां से बार-बार ऊपर जाने में फेल होती है, बार-बार बार-बार फेल होती है, तो उस एरिया को, उसको हम कहते हैं मार्केट का रेजिस्टेंस। मतलब एक छत, छत हमारे लिए एक रेजिस्टेंस है, जमीन हमारे लिए एक सपोर्ट का काम करती है। जब रेजिस्टेंस के पास स्टॉक जाता है तो उसको वहां उस रेजिस्टेंस को क्रॉस करने के लिए बहुत ताकत चाहिए, वो ताकत होती है बाइंग की। जब बाइंग प्रेशर आता है तो रेजिस्टेंस टूट जाते हैं और रेजिस्टेंस सपोर्ट का काम करते हैं, नहीं तो वो रेजिस्टेंस मार्केट फेल नहीं कर पाती, उसको वापस आ जाती है, मार्केट नीचे फिर से गिर जाती है। इस ट्रेंड कितने तरह के होते हैं, अब तक तो आपको ट्रेंड पता लग गए होंगे, बताइए कौन कौन से हैं, पता लग गया तो मैसेज में जाके टाइप कीजिए नीचे। It is the direction की जहां पे स्टॉक प्राइस मूव करता है। बताइए कितने तरह के ट्रेंड हो गए, ट्रेंड कौन कौन से हो गए? अप ट्रेंड जब बाजार ऊपर जा रहा है, डाउन ट्रेंड जब बाजार नीचे आ रहा है, और साइडवेज जब बाजार एक रेंज में फंस गया है, नो ट्रेंड। समझ लेते हैं, जब बाजार एक हायर हाई और हायर लो, हायर हाई मतलब नया हाई पिछले हाई से हाई होगा, हायर लो मतलब पिछला लो मतलब नया लो जो बनने वाला है वो पिछले लो से हायर हुआ, मार्केट ऊपर की तरफ जा रही होती है, इसको हम कहते हैं अप ट्रेंड। वैसे ही साइडवेज मार्केट में बाजार ना तो एक नया हाई बना पाता है ना एक लो बना पाता है, मतलब वो एक रेंज में फंस के रह जाता है, जिसको हम कहते हैं साइडवेज मार्केट या नो ट्रेडिंग जोन। और एक डाउन ट्रेंड क्या हुआ, जब मार्केट लोअर हाई बनाती है और लोअर लो, लो भी नीचे खिसकते चले आते हैं, हाई भी नीचे खिसकते चले आते हैं, बाजार एक डाउन ट्रेंड में आ जाता है। आप अक्सर सुनेंगे स्विंग, मैं स्विंग ट्रेडर हूं। स्विंग क्या होती है? जब एक स्टॉक एक कम ड्यूरेशन में बहुत क्विक अपसाइड या डाउनसाइड की मूवमेंट देता है उसको स्विंग कहते हैं। फॉर एग्जांपल, जब स्टॉक एक जर्नी कर रहा होता है तो अचानक से एकदम से तेजी आ जाती है, वो एक दिन के बाद, दो दिन के बाद, चार दिन के बाद होती है, एक रेजिस्टेंस टूटता है तो बड़ा स्विंग आता है। वैसे एक सपोर्ट टूटता है तो बड़ा स्विंग नीचे की तरफ आता है। तो सडन मूवमेंट शॉर्ट टाइम में is called as a swing. अब स्विंग से जुड़ा हुआ एक और वर्ड है जो आपको समझना चाहिए, this is called as volatility. Volatility क्या है?
बाजार में जो फ्लक्चुएशंस होती हैं, जो मोमेंटम होता है स्टॉक के अंदर में, उसको हम कहते हैं वोलेटिलिटी। मतलब कितने परसेंट एक स्टॉक वोलेटाइल रहता है। फॉर एग्जांपल कोई स्टॉक होगा जो पूरे साल में 40% की वोलेटिलिटी दिखाता हो या हर महीने 3% की वोलेटिलिटी। मतलब अगर किसी स्टॉक की तीन, हर महीने 3% की वोलेटिलिटी है, मतलब ये है कि वो स्टॉक 3% ऊपर या नीचे एक महीने में हो जाता है। ठीक है, ये वो मोमेंटम है जो एक स्टॉक में एक महीने में आ जाती है या एक साल में आ जाती है। अगर स्टॉक को आप एनुअली वोलेटिलिटी चेक कर रहे हैं तो एक साल में कितनी मूवमेंट आ जाती है उसमें, अगर आप मंथली वोलेटिलिटी चेक कर रहे हैं तो उसमें मंथली कितना वोलेटाइल है स्टॉक, कितनी मूवमेंट उसमें मंथली आ सकती है। अब आप कहेंगे प्राइस चेंज करता कौन है भाई? ये stock market के अंदर में प्राइसेस कौन डिसाइड करता है? प्राइसेस कोई डिसाइड नहीं करता गाइस, आप और मैं। जो बायर है, बायर ने कहा भाई मैं 100 रुपए पे कोई चीज खरीदने को तैयार हूं, 100 रुपीज पे बाय करने को तैयार हूं। सेलर अगर एग्री हो जाता है तो दोनों मीट कर जाते हैं, दोनों एग्री कर जाते हैं, transaction happens. When a buyer meets a seller, when they decide that somebody is ready to buy and somebody is ready to sell at a particular point of time at a particular price. अगर किसी प्राइस के ऊपर में बायर सेलर मैच कर जाते हैं, वो कहते हैं ठीक है भाई मैं 100 में देना चाहता हूं, आप 100 में लेना चाहते हैं, ट्रेड हैपन्स। अब प्राइस चेंज सिर्फ डिमांड सप्लाई से होता है। अगर आप बाय करना चाहते हैं प्राइस चेंज होगा। सपोज कीजिए 100 में खरीदा, फिर आपका मन करता नहीं आप, मैं अब 101 में बेचना चाहता हूँ, कोई और नया सेलर आता है 101 में बेचने के लिए, कोई नया बायर आ जाता है 101 में खरीदने के लिए, तो नया प्राइस 101 हो जाएगा। तो प्राइस चेंजिंग कौन करता है? प्राइस चेंजिंग सिर्फ बाइंग और सेलिंग के थ्रू होती है, जो आप और हम एज अ ट्रेडर या निवेशक करते रहते हैं। चलिए समझते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट को, फ्यूचर्स को। फ्यूचर्स क्या है? फ्यूचर्स की किताबी लैंग्वेज के ऊपर नहीं जाऊंगा, आप समझ लीजिए बहुत शॉर्टकट में। एक टाइम पे at a given point of time 3 महीने के फ्यूचर आपको दिखाई देंगे। फॉर एग्जांपल अगर जनवरी में अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो जैन, फेब और मार्च के फ्यूचर्स आपके सामने होंगे। और हर फ्यूचर की जो एक्सपायरी डेट होती है वो होती है लास्ट थर्सडे। कोई भी डेट पड़े लास्ट थर्सडे, अगर गजटेड हॉलीडे तो एक दिन पहले हो जाएगी, नहीं तो लास्ट थर्सडे उसकी एक्सपायरी डेट होगी। और फ्यूचर में ट्रेड करने के लिए आप एक या दो शेयर नहीं कर सकते, आपको पूरे लॉट खरीदना होगा। फॉर एग्जांपल अगर रिलायंस का शेयर 500 शेयर का लॉट है तो 500 से कम शेयर्स आप नहीं खरीद सकते फ्यूचर्स में। और हाँ, ये एक्सपायरी पे सौदा आपको काटना ही होगा, एक्सपायरी पे सौदे स्क्वायर अप हो जाते हैं, आपको स्क्वायर अप करने होते हैं। तो फ्यूचर का मतलब यह है कि जनवरी, अगर सपोज थर्टी फर्स्ट जनवरी की अगर आप बात कर रहे हैं तो आप थर्टी फर्स्ट जनवरी के प्राइस को आज ही ट्रेड करें। फ्यूचर में ट्रेड कर रहे हैं मतलब है फ्यूचर प्राइसेस को आप आज ट्रेड कर रहे हैं। क्लियर है? और इससे जुड़ा हुआ वर्ड है ऑप्शन, फ्यूचर एंड ऑप्शंस, बिल्कुल जय और वीरू की जोड़ी है। ऑप्शंस में आपको सिर्फ एक मिनिमम मार्जिन देना होता है उस ऑप्शंस को बाय करने के लिए। ऑप्शंस हमारे पास दो तरह की होती है, कॉल ऑप्शन होती है, एक हमारी पुट ऑप्शंस होती है। कॉल ऑप्शन बेसिकली हम तेजी करने के लिए खरीदते हैं, जब हमको लगता है मार्केट में तेजी आने वाली होती है, मार्केट का बुलिश सेंटीमेंट होता है, we tend to buy calls. और जब हमको लगता है मार्केट में बेयरिश मूड है, मार्केट गिर सकती है, तो we tend to buy put. इसका रिवर्स भी होता है, हमको लगता है कि बाजार में मंदी आने वाली है तो हम कॉल को शॉर्ट भी कर सक-, कर सकते हैं। हमको लगता है बाजार में तेजी आने वाली है तो हम पुट को बाय भी कर सकते हैं। घबराइए मत, ये ही असली टेक्निकल, इस पे टाइम लगाना पड़ेगा। ये पांच मिनट की दस मिनट की वीडियो में नहीं होता, इसके लिए आपको सीखना पड़ेगा, प्रोफेशनल स्टडी करनी होगी, उसके बाद ही ट्रेड कीजिएगा। Guys this is very dangerous, very very risky. अगर आपको ये समझ में नहीं आता है, options trading is very risky, brutal है, पैसा बर्बाद हो सकता है, जीरो हो सकता है। एक गलत ट्रेड आपके करियर को खत्म कर सकता है stock market से। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जब कॉल पुट की बात करेंगे, जब फ्यूचर ऑप्शंस को ट्रेड करने की कोशिश करें, तो हम सीख के काम करेंगे, बिना सीखे इस तरफ हम नहीं आएंगे। बहुत लिक्विडिटी है, बहुत लोग कहते हैं दो का चार होता है, दो का दो सौ होता है। कोई कॉल खरीदी थी हमने एक्सपायरी में दो रुपए की, वो दो सौ में बिकी। हाँ बिकती है, पर सोचो अगर किसी ने दो रुपए की कॉल बेची होती तो दो सौ रुपए तक उसको शॉर्ट कर, वापस कवर करने का मौका भी नहीं मिलेगा, उसका लॉस भी बहुत खतरनाक हो जाएगा। तो आपको दो रुपए पे खरीदने वाली कॉल अगर खरीदनी है या पुट खरीदनी है, क्यों खरीदनी है, वो सही टाइम है क्या, उसकी वैल्यू क्या है, उसके अंदर में सेंटीमेंट क्या है मार्केट का, कितनी वॉलेटिलिटी बची है, उसका थीटा क्या है, बहुत सारी चीजें करनी पड़ती है। तो this is all mathematics. Options trade करना is pure maths, pure analysis. आप ब्लाइंडली ऑप्शंस को ट्रेड नहीं कर सकते, किसी के कहने पे, किसी टिप प्रोवाइडर के कहने पे ऑप्शंस ट्रेड करना is very very risky guys. तो this is how it trades is like कि फ्यूचर्स अगर आपको खरीदना है तो फॉर एग्जांपल ढाई लाख का मार्जिन है, तो ढाई लाख रुपए आपको पूरे देने पड़ेंगे एक फ्यूचर के लॉट को खरीदने के लिए। बट हो सकता है वो प्रीमियम खाली ऑप्शंस में खाली पच्चीस हजार रुपए का हो, तो वही पांच सौ शेयर की क्वांटिटी आप पच्चीस हजार रुपए देके खरीद सकते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट आप लोगों से, ऑप्शंस को अच्छे से सीखना है, समझना है, बहुत टाइम बिताना है, उसके बाद ही हम इसमें आगे बढ़ेंगे। कौन कौन सी तरह की ऑप्शंस होती हैं आपको बता दिया मैंने, कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस। कॉल ऑप्शन से हम तेजी करते हैं, पुट ऑप्शन से हम मंदी करते हैं।